Discussion of 17 of May. तो हम स्टार्ट करते हैं तो हिंदू डिस्कशन जो पेपर पढ़ेंगे 17 ऑफ मई का पेपर हम पढ़ने जा रहे हैं। और जो फर्स्ट पेपर जो न्यूज़ यूपीएससी से रिलेटेड है वो मैं आपको बताता हूँ। पहली बात, जो वेरी सीवियर साइक्लोन आया है केरला में और गुजरात के और इधर वाला आपका मालाबार कोस्ट साइड, उसका नाम है ताउती। आपको बस याद रखना, ताउती साइक्लोन जो टच करे केरला, कर्नाटका, गोवा, जो इसने दिखाया ऊपर गुजरात तक ये जाता हुआ आया। तो गाला फोर्स विंड आपको थोड़ा बस इतना बस याद रखना है कहाँ पे आया, रिसेंटली यहाँ पे आया। दिल्ली में केसेस कम होना स्टार्ट हो गए हैं, 10,000 के आसपास केसेज आए हैं। तो एक तरह से हम देख सकते हैं कि सेकंड वेव कम होती जा रही है। उधर भी शो किया गया है, देखो डेली ऑफ the cases, मतलब कि एवरेज डेली टेस्टेज थोड़े इंक्रीज हो रहे हैं। और इसका मतलब ये नहीं कि केसेस कम आएंगे उसके अकॉर्डिंग, नहीं, और भी चीज़ें केसेस कम होना स्टार्ट हो गए। तो साइन मतलब क्या, show the sign of the peak जो सेकंड जो है, तो आप देख सकते हैं इसमें कुछ बताया गया कि अब क्या हो गया, जो कोरोना है वो गाँव तक पहुँच गया, जो थर्ड सेकेंड वेव है वो गाँव तक एंटर कर गई है। तो इसमें यही सारी चीज़ें बताई गई हैं। फिर इधर FCRA account की बात की जा रही है, आगे बताऊंगा FCRA act क्या, foreign contribution regulation act. Problem क्या हो रही है पेंडेमिक टाइम में, जो विदेशों से फंडिंग आती है। अब FCRA act क्या बोलता है कि आप जो भी पैसा मंगाएंगे आप रजिस्टर्ड होने चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंदर, आपका एक अकाउंट होना चाहिए SBI bank जो न्यू दिल्ली की ब्रांच है उसी में आपका अकाउंट होना चाहिए। प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी, प्रॉब्लम क्या हो रही थी, क्योंकि ये सब चीज़ जो चेंज किया गया नवंबर में इसका अमेंडमेंट लेके आया था, उसी में चेंज किया गया कि एक अकाउंट होना चाहिए, कि आप 20% अपने एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस में खर्च कर सकते हैं, उससे ज़्यादा पैसा आप नहीं खर्च कर सकते। पहले 50% था, मैंने आपको ये पढ़ाया था इसलिए मैं रिपीट नहीं करूँगा FCRA act को। तो प्रॉब्लम क्या होती है, क्योंकि एक ही बैंक में अकाउंट होना चाहिए, बहुत सारे NGO ऐसे हैं जिनके अकाउंट नहीं है, तो इस वजह से वो विदेशों से फंडिंग नहीं ले पा रहे हैं, क्योंकि हमें पेंडेमिक में यूज़ करना है ना उस फंडिंग का, जो चीज़ें हैं जैसे आपका ऑक्सीजन प्रोवाइड करना, वेंटिलेटर, क्योंकि NGO एक बहुत बड़ा रोल निभाते हैं, तो उनके सामने प्रॉब्लम आ रही थी। तो यही सारी बात है कि हाई कोर्ट में वो चले गए थे इस प्रॉब्लम को देखते हुए। तो अब देखते हैं सॉल्यूशन क्या निकलता है। अभी कोई सॉल्यूशन नहीं है, अभी सेंटर से पूछा है कि डेडलाइन को आपको एक्सटेंड कर देना चाहिए, जो आपने डेडलाइन थी कि कहीं भी आपका अकाउंट हो पैसा है उसको डेडलाइन को एक्सटेंड कर देना चाहिए। 6 to 18 month तक क्रिटिकल फेज रहेगा INDIA में, ऐसा बोला गया है कि अभी ऐसा नहीं है कि मतलब एकदम से वायरस खत्म हो जाएगा। ऑक्सीजन देखो वो ये रैकेट पकड़े जा रहा है, देखो स्कैम हर जगह स्कैमर, और जैसे ही आपको कोई भी मतलब कि सप्लाई किसी भी चीज़ की डिमांड क्रिएट होगी ना मार्केट में, उसकी ब्लैक मार्केटिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये पैरेलल चलते हैं, सप्लाई मतलब कि डिमांड इंक्रीज तो उसकी ब्लैक मार्केटिंग, सप्लाई डिक्रीज हो जाती है। डिमांड इंक्रीज क्यों है, सप्लाई डिक्रीज होने की वजह से। दो मेथड होते हैं, एक तो होता है कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, एक मतलब एक तो कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, एक तो प्रोडक्शन कॉस्ट इन्फ्लेशन। मतलब कॉस्ट पुश कैसे, सप्लाई कम होना उसकी वजह से भी हो जाता है, डिमांड बढ़ जाती है तो उसकी वजह से। एक कॉस्ट पुश क्या होता है कि कॉस्ट से क्या होता है कि कॉस्ट बढ़ जाती है, प्रोडक्शन जैसा पैदावार करते हैं ना किसी चीज़ की, उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ जाती है। तो एक तो वो वाली होती है, एक सॉरी दो तरह की होती है, एक होती है डिमांड पुश इन्फ्लेशन, एक होती है कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। कॉस्ट का मतलब होता है कि जैसे आपने एक शुगर तैयार करी, उसका रॉ मटेरियल क्या होता है, शुगर केन। अगर शुगर केन का मतलब पैदावार करने में किसान को ज़्यादा खर्चा आ रहा है तो ज़्यादा में उसे बेचेगा तो वो चीनी की कीमत भी बढ़ेगी। तो उसके हिसाब से क्या होता है, ये होती है आपकी कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। एक होती है डिमांड पुश इन्फ्लेशन। जैसे आपने कोरोना में देखा ऑक्सीजन का सिलेंडर 400 या 200 रुपये में फुल हो जाता था, अब उसकी डिमांड बढ़ी तो अब हज़ार हज़ार 10-10 हज़ार में फुल हो रहा है, तो उसे बोलते हैं डिमांड पुश इन्फ्लेशन। दो तरह से इन्फ्लेशन होती है, मैंने आपको एक रफ वे में बता दिया। ये सारी न्यूज़ है। हम आते हैं सीधा अपना आते हैं। पहली जो न्यूज़ है इतनी काम की नहीं है, ठीक है ना, इतने काम की नहीं, सारी इसमें चीज़ें बात की गई हैं कि कैसे हमारा चाइना का रोल रहा, हमारा पहले क्लैश हुआ था इन सारे एरिया पे, Depsang plain, Galwan valley, Gero, hot spring, north bank of Pangong Tso, Kailash range और डैम चौक। ये मैं लोकेशन मैंने कई बार भी पढ़ाई भी है, फिर मैं उनको रिपीट कर दूंगा एक बार, आपको पढ़नी है तो हम रिपीट कर देंगे। उसके बाद जो हमारा हमने कोवैक्स, ये कोवैक्स मिशन है। अभी क्या होगा, बहुत सारी जो हमारी नियर बाय कंट्री थी, हमने एक चीज़ चलाया था वैक्सीन मित्रा प्रोग्राम, जो हमारे इंडियन गवर्नमेंट ने वैक्सीन मित्रा, इसमें क्या होता है, नियर बाय हमारे कंट्री है उनको हमें वैक्सीन सप्लाई करनी थी अंडर this mission के, कोवैक्स मिशन के। अब कोवैक्स मिशन क्या है, कोवैक्स मिशन एक गावी इंस्टीट्यूट का प्रोग्राम है, इसमें बहुत सारे हैं, ऐसे यूनेस्को है और आपका WHO है, यूनिसेफ है, बहुत सारे NGOs भी हैं। कोवैक्स के अंदर क्या है, जो कोरोना की वैक्सीन है और जो कोरोना डेवलप करने वाली कंट्री है वो गरीब नेशन को जिनके पास डेवलपिंग की फैसिलिटी नहीं है उनको free of cost vaccine supply करेंगे नियर अबाउट 1 बिलियन। तो मोदी जी ने भी दी थी, इसमें 3-4 मिलियन दी थी, पर 1 बिलियन करनी है। 6 मिलियन के आसपास मोदी जी ने भी इसमें सप्लाई की थी, जैसे कोविशील्ड होगी, कोवैक्सीन होगी। हम डेवलपर है ना, अच्छे मात्रा में डेवलप कर पा रहे हैं, तो ये वैक्सीन मित्रा प्रोग्राम के अकॉर्डिंग इसके अंदर दिया गया था। अब क्या है, हमारा वैक्सीन खत्म हो गई, जैसे हमने बांग्लादेश को देनी थी, हम कोविशील्ड देनी पर नहीं दे पा रहे क्योंकि हमारी शॉर्टेज चल रही है, तो अब चाइना दे रहा है बांग्लादेश को, जो उनकी चाइना की वैक्सीन है वो चाइना सप्लाई कर रहा है। तो एक वो प्रॉब्लम है, देखो इसमें लिखा भी है चाइना देगा। तो सारी चीज़ यही है कि देखो क्लैश है सबकी, एक दूसरे को सबको ज़रूरत है, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है कुछ भी है, बस आपकी लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है यूपीएससी के लिए। कोवैक्स मिशन मैंने आपको बता दिया और आपको वैक्सीन मित्रा बता दिया। सिर्फ सॉफ्ट डिप्लोमेसी बोलते हैं या वैक्सीन डिप्लोमेसी बोलते हैं, आपको ये भी याद रखना है कि आप किसकी मदद करो ऐसे टाइम पे, तो सॉफ्ट डिप्लोमेसी या फिर वैक्सीन डिप्लोमेसी भी बोल सकते हैं। आपने वर्ड सुना होगा कहीं ना कहीं वैक्सीन डिप्लोमेसी, जैसे इसमें भी लिखा है देखो, ठीक है ना। तो वैक्सीन डिप्लोमेसी वही है कि आप दवाई सप्लाई कर रहे हो, फिर हमसे कोई बात मनवा लोगे, तो यही सारी चीज़ें हैं। फिर जो पेंडेमिक टाइम में सबसे ज़्यादा फेस करने को मिला है ना लेबर सेक्टर को, मतलब जो इनफॉर्मल सेक्टर की लेबर है उसको, उसमें भी जो वुमेन वर्कर है ना उन्होंने बहुत फेस किया है। अब इसी पूरे आर्टिकल में यही दिया गया है क्या क्या वुमेन ने फेस किया है। एक तो large increase in the poverty, आपने देखा होगा मासिव आपका डिस्ट्रप्शन हुआ है लेबर मार्केट का INDIA में, सबसे पहली बात ये है।
सेकेंड वेव जो है मतलब कि बहुत क्रूशियल थी, मतलब कि जब ये आई थी कुछ चैलेंजेस थे, हमें सीखने चाहिए थे, लर्न करने चाहिए थे, जो पहले मतलब कि पॉलिसी बनानी चाहिए थी। पहले से जो फर्स्ट वेव में प्रॉब्लम आई है, हमें पहले से कोई पॉलिसी बना के तैयार रहना चाहिए था, ऐसा सजेशन बोल रहा है। अब प्रॉब्लम क्या है, वाइडनिंग गैप कैसे हो गया? Widening gap in the sense जैसे अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा है, मतलब कि स्पेशली वुमेन अनएम्प्लॉयड हो गई हैं, तो एक वाइड गैप हो गया मैन और वुमेन के बीच में, क्योंकि मैन तो उन्होंने जॉब ले ली किसी ना किसी तरीके करके, पर वुमेन अभी तक जॉब नहीं ले पाई जो अनएम्प्लॉयड हुई थी। तो यही इसमें बोलेंगे जेंडर एम्प्लॉयमेंट गैप हो गया। ओनली 18% जो वर्कर एज वुमेन है were employed as compare to 75% जो है वो मैन है employed. Lack of good job नहीं है उनके पास, मतलब कि रिस्ट्रिक्टिव सोशल नॉर्म्स है, बर्डन ऑफ हाउस वर्क, ये सब बढ़ गया है, इसकी वजह से उनकी जॉब चली गई है। देखो लैक ऑफ गुड जॉब नहीं है, अब उसके बाद आपके रिस्ट्रिक्टिव सोशल नॉर्म्स है, बर्डन ऑफ हाउस होल्ड बढ़ गया है उनके ऊपर, ये सारी चीज़ है। फिर state of working India 2021 1 year of COVID-19 shows that the pandemic is the मतलब कि एक वर्स्ट सिचुएशन लेके आया लोगों के लिए, ऐसा बोला। जो women is much harder than man, कि लॉकडाउन ने जो प्रॉब्लम क्रिएट किया वुमेन के सामने, एक तो घर का लोड बढ़ गया, ऊपर से जॉब चली गई है उनके लिए, तो ये सारी चीज़ बात की गई है। तो ये बोलते हैं 61% of male working were unaffected during the lockdown, only 90% of women experience the kind of security, उनके पास सिक्योरिटी। 47 जो एम्प्लॉयड वुमेन है who have lost the job during the lockdown has not return the job, मतलब ये देख लो नियर अबाउट 50% जो वुमेन की जॉब गई थी वो लौट के वापस नहीं आई है उस काम के लिए। इक्वलिटी देखो आदमी का रेशियो कम है, 7% लोगों की नौकरी गई थी पर वो लौट के मतलब नहीं आया, ऐसे 7% है, पर वुमेन नियर अबाउट 50% की नौकरी गई थी वो लौट के दोबारा नहीं उस जॉब के लिए आई है। ये सब इसमें देखा गया है। तो रीगेन कैसे, मैन जो होता है मैन के लिए ईजी होता है, वो हार्ड मतलब कोई हार्ड कंडीशन में भी रह लेगा, घर नहीं मिला बाहर भी रह लेगा, उन्हें जॉब करने रीगेन उन्हें मिल गई है, पर वुमेन के लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होती है। ओनली 4 या 3% formal salaried women move into the self employment and daily wages worker respectively. 4 से 5% ही वुमेन है जो मतलब कि एक फॉर्मल चैनल में जिनके पास सैलरी मिल रही है उनको, as compare to 11% of women. Even ये आपको कोई डाटा याद नहीं रखना है, बहुत डाटा है, आपको कुछ भी याद रखना, बस आपको मोटा मोटा डाटा याद रखना है कि वुमेन का लॉस हुआ है, जैसे ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है जो मैंने इधर लिखा है ये वाला, उसके बाद ये वाला बहुत डाटा है कितने परसेंट वुमेन की जॉब चली गई है नियर अबाउट। तो आपको ये छोटा मोटा डाटा याद रखना है क्योंकि बहुत डाटा, इतना डाटा लेके कहाँ जाओगे। उसके बाद जो कंडीशन आती है उसमें बता डेली वेजेस, स्पेशली जो डेली वेजेस वर्कर हैं जो लैम मतलब कि लेस न्यूमरेटिव थी, मतलब कि सेल्फ एम्प्लॉयड थे ऑन एवरेज बिटवीन सितंबर, उनकी बहुत हार्मफुल हुआ है जो डेली वेजेस वर्कर थे। बताया ना इनफॉर्मल सेक्टर बहुत तरह की उस पर प्रॉब्लम क्रिएट हुई है। अब हम तो वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, जो वुमेन है वो कर रही हैं वर्क फ्रॉम होम कर रही हैं, पर जो डेली वेजेस वर्कर थे उन पर बहुत इफेक्ट आया।
फिर उसके बाद जो सैलरी कंपेयर टू मतलब कि मिलती है वो वुमेन को कम मिलती है। आप मुझे कमेंट में बताना कौन सा डीएसपी है जो इक्वल सैलरी बोलने की इक्वल की बात करता है वुमेन और मेन की, कौन सा डीएसपी आपको कमेंट में बताना है। उसके बाद यही सारे लो मतलब कि low earning compare to man, उनकी अर्निंग कम होती है कंपेयर टू मैन। आपको ही पता है कि वुमेन कम पैसे देकर लगा लेते हैं कि आपसे नहीं होगा, फिर वो बोलते हैं मुझे रख लो रख लो, फिर भी उसे लगा लेते हैं। 40 आउट ऑफ 100 जो वर्कर है वर्क भी मतलब कि वुमेन है। 100 is the sector is lost job, 80 were the women. पहले क्या था, अब इतनी कम हो गई, पहले 80 के आसपास होती थी कुछ सेक्टर में। प्रॉब्लम क्या हो रही है, domestic worker, growing the domestic worker. अब देखो वो महिला घर में रह रही है तो उसका बर्डन बढ़ गया है, एक तरीके से वो डोमेस्टिक वर्कर हो गई है एक तरीके से। स्कूल क्लोज है, ऑलमोस्ट एवरीथिंग is limited है, हाउस होल्ड जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है इंक्रीज हो गई है वुमेन की, घर की भी देखभाल करनी है, बीमारी से ही बचाना है, इन सब चीज़ों की। और उसके बाद जो है कि क्योंकि मतलब जो वर्कर हैं वो भी नहीं आ रही हैं, आप देखोगे ना, आपने कोई खाना बनाने वाली या फिर कोई स्वीपर लगाया कुछ भी, वो भी नहीं आएंगी, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इंक्रीज हो गई है, ठीक है ना। वो लेस मतलब कि चांस बढ़ जाता है कि क्या पता वो वर्क पे लौट के ना आए, क्योंकि उनके पास घर की जो बर्डन है केयर करने का, उसमें वो उनका बढ़ चुका है। तो इन्होंने यही सारी चीज़ में बताई है, आप कुछ चीज़ें याद रखना। फिर इंडियन वर्किंग सर्वे 2002 कराया गया, found that among the employed man the number of hour spending on the paid worker are remain more or less change after the pandemic. आपने देखा गया कि जो मतलब कि जैसे आप पेंडेमिक, आप घर में हो, आपको 8 घंटे ऑफिस में जॉब करनी पड़ती है, आपने सोचा वर्क फ्रॉम होम होगा, 2-4 घंटे काम करने पर पता लगा उससे भी ज़्यादा काम करना पड़ रहा है वर्क फ्रॉम होम में। 10 to 20% women reported spending between 2 to 4 hour in a domestic worker. This share increase by 50%। पहले क्या होता था कि जो वुमेन थी वो घर में 2 से 4 घंटे घर का डोमेस्टिक वर्क करती थी, अब वो 50% यानी कि 10 से 12 घंटे घर के काम में, हाउस काम में इंक्रीज हो गई है। The course of taking the long step, क्या करना चाहिए इन सब चीज़ को रोकने के लिए, क्योंकि वुमेन का पार्टिसिपेशन इकोनॉमी में बहुत ज़रूरी है, उनके बिना हम इकोनॉमी 5 ट्रिलियन नहीं पहुंचा पाएंगे अगर वुमेन पार्टिसिपेशन नहीं होगा हमारी इकोनॉमी में, क्योंकि वुमेन भी नियर अबाउट 40 to 45% पूरी इकोनॉमी में उनकी हिस्सेदारी है, तो आपको ये भी याद रखना है। तो लॉन्ग टर्म स्टैंड लेना होगा क्वेश्चन मतलब कि मेन पार्टिसिपेंट का इन the Indian economy, ठीक है, become a more urgent in pandemic, जो आपको डिस्प्रोपोर्शन मिला है उस चीज़ को हमें देखना होगा, जो बर्डन है उनको सब चीज़ को देखना होगा। एक तो मनरेगा जैसी स्कीम चलानी होगी तो वुमेन का मतलब आपको फिक्स करना होगा इतने परसेंट वुमेन को ही जॉब मिलेगी। उसके बाद ऐसा कर दो कि एक्सपेंशन करना होगा आपको मनरेगा स्कीम में ताकि जॉब मिल पाए। फिर ऐसी स्कीम जैसे मनरेगा है ना, ऐसी आपको अर्बन, क्योंकि मनरेगा जो गाँव में होती है, आपको अर्बन जो है अर्बन को गारंटी देने की ऐसा कोई प्रोग्राम आपको भी चलाना होगा। मैंने ड्यूट बताया था एक बार, मैंने पढ़ाया था DUET, फिर भी मैं पढ़ा दूंगा। एक प्रोग्राम है ये भी एक जो सजेस्ट किया गया, कई मतलब इकोनॉमिस्ट है उन्होंने सजेस्ट किया है, अगर आपको इंक्रीज़ करनी है अर्बन के लिए do it, तो प्रोग्राम मैं बता दूंगा ये है। फिर जो मतलब कि जैसे वुमेन वर्क करती हैं, आपकी कम्युनिटी किचन्स हो गया, आंगनबाड़ी सेंटर हो गया, जैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप हो गया, वर्क करती हैं। आपको सेल्फ हेल्प ग्रुप में क्या, जैसे उन्हें मतलब कि मास्क बनाने हैं, PPT kit बनानी है, उन सब चीज़ों में सेल्फ हेल्प ग्रुप वर्क करते हैं, उनको और बढ़ा देना चाहिए। जो इक्विपमेंट्स होते हैं, किट्स होती हैं, प्रोटेक्शन किट्स हैं, अब उनकी डिमांड है तो आपको सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है उनको पैसा देना चाहिए ताकि वो इस चीज़ों में अपना काम करना स्टार्ट कर दें। तो ये सब चीज़ें। फिर जो नेशनल एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी है उसको आपको थोड़ा स्ट्रॉन्ग करना होगा, वुमेन का पार्टिसिपेशन बढ़ाना होगा, ठीक है ना, वर्क फोर्स में। तो यही सारी चीज़ होती हैं। आपको देखना है कि लेबर फोर्स, वर्क फोर्स और इनमें क्या अंतर होता है। लेबर फोर्स और वर्क फोर्स में आप सर्च करना और कमेंट में लिखना लेबर फोर्स और वर्क फोर्स में क्या अंतर होता है, तो आपको ये बताना है। फिर यूनिवर्सल आपको बेसिक सर्विस आपको program that not only fill the existing आपकी vacancy in the social sector but also expand the public investment in health, education, आपके चिल्ड्रन एंड the elder, जो एल्डर केयर होती है, सो मतलब कि इन सब चीज़ों में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए कि यूनिवर्सल बेसिक सर्विस नहीं, उसके अलावा आपको और भी चीज़ों में फुलफिल करना है। तो यही है कि वुमेन को आपको डेवलप कैसे कर सकते हो। इससे रिलेटेड मैंने एक चीज़ की है, मैंने कुछ पॉइंट मतलब कि एक्सट्रैक्ट किए हैं, different different point. Female labour force participation in India, ये मैंने एक पॉइंट किया। अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो हमारे यूट्यूब पे ग्रुप है, उसमें आप जा सकते हैं, मतलब कि सॉरी यूट्यूब पे नहीं, ये यूट्यूब के वीडियो जो वीडियो है इसके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, उसमें टेलीग्राम का ग्रुप है, तो वो आप जाके लिंक है उस टेलीग्राम ग्रुप का, ठीक है ना, वहाँ पे जाके आप ज्वाइन कर लेना, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये वाली PDF मिल जाएगी। और हम बीच बीच में आंसर राइटिंग भी कर लेते हैं। आज हमने इसी पे आंसर राइटिंग की है, तो मैं आपको बता देता हूँ। Female labour force participation in India, pandemic time में आपने देखा होगा लॉस जा रही है, मतलब कि प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है वुमेन की, स्पेशली वुमेन के ऊपर बहुत बर्डन बढ़ गया है। इवन जो लड़कियां स्कूल में पढ़ने जाती थी अब उनकी मतलब पढ़ाई छोड़ दी है क्योंकि स्कूल कॉलेज बंद है, वो भी घर के हाउस होल्ड में काम बटाने लगी हैं। उससे क्या हो गया है, उनकी मतलब early child marriage increase age, मतलब कि जो अर्ली चाइल्ड मैरिज थी वो दोबारा से इंक्रीज़ होना स्टार्ट हो गया है। क्यों? अब देखा घर वालों ने घर के काम में लगने लगी है, तो वो एक होता है कि चलो अब स्कूल तो बंद है, जो गवर्नमेंट स्कूल अब बंद है, चलो अब शादी कर देते हैं, सस्ते में शादी हो रही है पेंडेमिक टाइम में और शादी कर देते हैं। तो ये भी एक प्रॉब्लम देखी जा रही है। प्रॉब्लम क्या आती है, तो स्टीरियोटाइप जो सोसाइटी होती है, चलो 12वां पास कर लिया, अब इसे क्या करते हैं, शादी कर देते हैं, क्या एक काम करेंगे, तो उसके बाद वो बिजी हो जाती है चाइल्ड केयर में, फैमिली केयर में, तो उसके बाद सोचने का वक्त नहीं मिलता। Due to this women are the constant conflict over the मतलब कि allotment of time of work of life work, मतलब उसमें या तो मैं घर को संभाल लूँ या मैं वर्क करूँ, उसमें फाइटिंग नहीं रहती है दिमाग में ये। फिर डिजिटल डिवाइड किया गया है कि इंटरनेट यूज़र 67% मेल है, 33% फीमेल है। ऐसा क्यों? आप घर में ही देखोगे लड़के के पास मोबाइल होगा पर लड़की के पास मोबाइल नहीं होगा। क्यों? आपकी स्टीरियोटाइप थिंकिंग भी हो सकती है कि मोबाइल की उल्टे सीधे चीज़ें ना करें, ये सब चीज़ें, तो वो भी आपकी, आप करोगे वो ना करे, ये चीज़ देखी जाएगी। और वो सबसे ज़्यादा कहाँ है, गाँव में।
फिर उसके बाद बोल सकते हैं डिजिटल लिटरेसी भी बोल सकते हैं कि चलाना नहीं आता, वो भी एक कंडीशन है, पर आप सिखाओगे तभी तो आएगा ये। फिर टेक्नोलॉजी आपका डिस्ट्रप्शन है, मतलब कि वुमेन जो होती हैं hold more of the administration and data processing role in the artificial intelligence and other technology threatened to the server. The routine job becoming automated, the pressure of the, मतलब क्या हो गया कि टेक्नोलॉजी आ गई, अब 10 आदमी काम करते थे तो उसका काम किसने ले लिया, एक कंप्यूटर ने ले लिया, तो उसमें वुमेन को भी सब कुछ, सबको हार्म होगा, तो वुमेन को ज़्यादा होता है। Lack of gender related data, हमारे पास कोई डाटा भी नहीं है, प्रॉपर डाटा भी नहीं रख पाते हैं। अगर वुमेन जॉब भी करे उसे काउंट ही नहीं किया प्रॉपर तरीके से, डाटा भी नहीं है, उसे सिग्निफिकेंसी हमारे पास डाटा भी नहीं है। अब इम्पैक्ट ऑफ कोविड, तो ग्लोबल फीमेल एम्प्लॉयमेंट जो है मतलब कि जो है 19% at are risk the male employment, मतलब कि जो इन कंपेयर टू मेल में सबसे ज़्यादा जो रिस्क पे है 90% मोर, 19% मोर जो फीमेल का रिस्क पे इन कंपेयर टू मेन, ऐसा ग्लोबल बोला गया। तो ये कुछ पॉइंट है जो आप लिख सकते हो अंदर। For India several estimate shows that the compare to men women are 90% likely, मतलब जो एम्प्लॉयड इन अगस्त 2020 एज कम्पेयर टू 2019, लेस लाइकली मतलब कि कम चाहत रखी है लोगों ने वुमेन को एम्प्लॉय रखी है, ये सब कंडीशन है। फिर in the World Economic Forum global gender gap index आया था, तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स कौन निकालता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। उसमें क्या INDIA स्लिप 112वीं पोजीशन पे INDIA आ गया है। In simple way over 17 lakh Indian women have drop out from the worker. तो ये डाटा है ना, इनको आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट डाटा है जो मैंने आपको नीचे डाटा बताया। ये पूरा पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है, प्री के लिए भी और मेंस के लिए भी पूछ सकते हैं डायरेक्टली आपको प्री में पॉइंट देके मेंस में आपको लिखने के लिए। वे फॉरवर्ड में आप क्या लिख सकते हो, जब जैसे आपका मैकिन्से ग्लोबल इंस्टीट्यूट है सजेस्ट करता है if the women participates in Indian economy at the level of man, जिसमें लेवल मैन काम करें, आदमी काम करें, उसी लेवल महिला काम करेंगी, तो annual GDP could be increase 60%। जो आपकी जीडीपी 50 चल रही है ना, वो मतलब जैसे आपकी जीडीपी 4 चल रही है, 6 चल रही है, तो आपकी जीडीपी 60% बढ़ सकती है, ठीक है ना, बाय 2025 तक, 5 साल के अंदर अंदर। तो गवर्नमेंट को क्या करना होगा, give this the government all level of civil society citizen should be take adequate measure to ensure gender equality. अगर वुमेन को इक्वल पार्टिसिपेशन कर दे तो हमारी जीडीपी 60% बढ़ जाएगी। फिर फुल टाइम जो चाइल्ड केयर, उसके लिए इंटीग्रेटेड प्रोग्राम, अब बच्चे के लिए तो माँ घर में रुकती है, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने प्रोग्राम चलाया इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, जो सपोर्ट करती है कि फुल टाइम जो चाइल्ड केयर सॉल्यूशन के लिए, जैसे आपके संगिनी सेंटर होते हैं, वहाँ सेल्फ एम्प्लॉयड जो वुमेन एसोसिएट होते हैं सेवा, वो प्रोवाइड करते हैं full time child care 0 to 5 year old के लिए। ये गवर्नमेंट के हैं आपके संगीनी। मतलब क्या होता है, जैसे बच्चा है उसकी माँ की किसी हॉस्पिटल में नर्स है या फिर किसी स्कूल में पढ़ाती है, तो ये छोटे बच्चे हैं जो 0 से 5 साल के हैं, वहाँ पे जो वुमेन एम्प्लॉय होती है, सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन एसोसिएशन होती है, वो बच्चे की टेक केयर करती है, माँ वहाँ पे छोड़ देती है, आते हुए ले लेती है, वो न्यूट्रिशन का, हेल्थ का, सब चीज़ का ध्यान रखती है, ऐसे सेंटर है। Similarly centre should be significant expand करने चाहिए ऐसे सेंटर हमको। फिर मतलब कि जो डिजिटल डिवाइड किया गया है उनको उसको एड्रेस करना चाहिए। Public private sector is most effective है, मतलब चीज़ों के लिए अफोर्डेबल फ़ोन होने चाहिए, computer, female literacy, digital literacy की बात आ गई ना।
कि वो होनी चाहिए, भी सोशल आपको कॉन्टेक्स्ट होना चाहिए, इनएडुकेट टेक्नोलॉजी कंटेंट, आप डेडिकेटेड टू वुमेन awareness programme चला दो, गांव गांव में आशा वर्कर को सिखाओ, आशा वर्कर गांव गांव में जब फीमेल को सिखाएंगे ऐसे व्हाट्सएप चलता है, ऐसे ही चलता है। फिर फ्लेक्सिबल वर्किंग, मतलब कि ये नहीं कि वुमेन है इसके लिए ये रखो या उसके लिए हार्ड कर दो या मैन है इसके लिए करो, सबके लिए फ्लेक्सिबल वर्क रखो। एक सीमलेस वर्किंग लाइफ होनी चाहिए, इंटीग्रिटी। ये नहीं कि वुमेन है चलो इसे काम दे दो, सिंसियरली काम करती है इसे ज़्यादा काम दे दो, ये घर भी जाके काम कर लेगी इसे ज़्यादा काम, इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। फिर fiscal incentive, women has higher elasticity of labour supply than the man, ठीक है ना, lower income tax of women can be, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ों का एक तरह फिस्कल इंसेंटिव आपको सोच रखनी चाहिए कि रिस्पॉन्सिव जो है, मतलब कि टेक ए होम उसे वेजेस देने चाहिए, मतलब घर में है, ऐसा नहीं है कि वो घर से नहीं आई, कुछ देर हो गई, उसके बच्चे को प्रॉब्लम हुई, आप उस पर प्रॉब्लम करो। इंक्रीज the women entrepreneurship, आपको इंक्रीज करना चाहिए वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को, ऐसी बात करें। फिर प्रोडक्ट आपको प्रायोरिटी देनी चाहिए जेंडर स्टेटिक को, जो UN women initiative call करता है, making every women and the girl count, सब औरतों को और हर गर्ल को गिनो, ये आपको याद रखना है। ये किसका है, यूएन वुमेन का इनिशिएटिव है, यूएन की वुमेन इनिशिएटिव है, making every women count and every women and girl count, सबको काउंट होगा। लॉन्च इन 2016। जो आपको प्रायोरिटी देनी है वो देनी है gender data, ensuring regular productivity of quality and comparable आपको जेंडर स्टैटिक्स, और इंश्योर the data to आपको एक्सेसिबल यूज एंड आपको informed policy. The need to incorporate the initiative in India, ये सब चीज़ें। कंक्लूजन क्या है कि वर्ल्ड बैंक ने नोट किया है कि no country can be develop and achieve its full potential if half of the population is locked in non remunerative और लेस प्रोडक्टिव और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब मैंने बताया ना नियर 40 to 45% हमारे फीमेल है, अगर आप उन्हीं को पीछे कर दोगे तो कैसे आप डेवलप हो सकते हो। यही वर्ल्ड बैंक ने बोला है कि अगर 50% जो पॉपुलेशन है वो अगर इकोनॉमी के पार्ट नहीं बनती एक तरीके से, तो आप एक बोल सकते हो कि नॉन आपके remunerative less productive non economic activity, मतलब कि से देखा जाएगा। Therefore the country where the young women are educated is now at par with the men, ignoring the half of the population is not a participant equally in the economy means that we are missing out our innovation, entrepreneur, productive gain. अगर हम ऐसा मिस कर रहे हैं ना, इन 50% जो हमारी लेबर फोर्स है उसको मिस कर रहे हैं, तो आपको देख सकते हैं कि हम क्या मिस कर रहे हैं आपकी इनोवेटिव चीज़ों को, एंटरप्रेन्योरशिप को। और आप एक दो एग्जाम्पल मेंशन कर सकते हैं किसी भी लेडी का जिसको आप जानते हो वो हो अच्छे लेवल पे, आप मेंशन कर सकते हैं। ये आपको कमेंट में बताना है किसी CEO company की या फिर MDO company का बड़े लेवल पे, तो आपको नाम बताना, आप उसका मेंशन कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट एडिटोरियल पे। नेक्स्ट एडिटोरियल पे चलते हैं, एक मिनट।
नेक्स्ट एडिटोरियल जो आता है ये हमारे किसी काम का नहीं है, पेंडेमिक से, ये भी किसी काम का नहीं है, ये भी से। जो नेक्स्ट एडिटोरियल आता है वो आता है रिकंस्ट्रक्शन ट्रिब्यूनल सिस्टम। अभी क्या है, मैं आपको थोड़ा जस्ट बताऊँ, गवर्नमेंट ने क्या है, हर डिपार्टमेंट एक ट्रिब्यूनल होता है जो सुनता है, वो चीज़ों को देखता है, अपॉइंटमेंट करता है, कोई भी चीज़ देखता है, कोई प्रॉब्लम आई, देखो NGT हो गया ट्रिब्यूनल, हर डिपार्टमेंट में ट्रिब्यूनल होता है जो केसेस सुनता है। अब गवर्नमेंट ने क्या है कि रिस्ट्रक्चर करके एक गवर्नमेंट क्या करने जा रही है, एक ट्रिब्यूनल रिफॉर्म लाने की ऑर्डिनेंस लेके आई है, ठीक है ना। ऑर्डिनेंस क्या होता है, अगर वो आपने पार्लियामेंट से पास नहीं करा है, प्रेसिडेंट ने डायरेक्टली साइन कर दिया क्योंकि पार्लियामेंट सेशन में नहीं है, ऐसा ऑर्डिनेंस होता है। इसकी मैक्सिमम लाइफ 6 मंथ और 6 वीक होती है, प्लस 6 वीक। ऐसा क्यों? क्योंकि दो सेशन के टाइम में 6 मंथ से ज़्यादा टाइम नहीं होना चाहिए, तो इस वजह से 6 मंथ। अगर सेशन स्टार्ट हुआ तो 6 वीक के अंदर अंदर आपको पास कराना है, तो 6 प्लस 6 वीक ऐसे होगा, 6 मंथ प्लस 6 वीक्स की लाइफ होती है ऑर्डिनेंस की। और हर चीज़ पर ऑर्डिनेंस ला सकते हैं जिस पर पार्लियामेंट लॉ बना सकती है, हर चीज़ पे ऑर्डिनेंस आ सकता है। तो ये सारे ऑर्डिनेंस होता है, तो उसके लिए एक ऑर्डिनेंस लेके आई। इसमें सीधी बात क्या की गई है, एक केस था आपका मैथ्यू वर्सेस आपका साउथ इंडियन बैंक का केस था, तो बैंक के भी ट्रिब्यूनल होते हैं। उसमें ये कहा गया था सुप्रीम कोर्ट ने कि no judicial impact assessment would be conducted prior the abolition of the tribunal through the ordinance. अगर आप कोई ट्रिब्यूनल को अबॉलिश कर रहे हो ऑर्डिनेंस से, जैसे किया गया, तो उसके लिए आपको कोई नो जुडिशियल इम्पैक्ट असेसमेंट, कोई जुडिशियल पे इम्पैक्ट नहीं आना चाहिए उसके, तो वो आपको पहले असेसमेंट करना होगा, अगर नहीं आ रहा तो आएगा। फिर भी गवर्नमेंट ने ऐसा कुछ किया ही नहीं, ऑर्डिनेंस लेके आ गई, जो ट्रिब्यूनल थे फालतू वालतू को उनको अबॉलिश कर दिया। ये सारी चीज़ें, तो ये वाला बताया। फिर मद्रास बार एसोसिएशन ने यूनियन ऑफ INDIA का 2020 का केस था, उसने किया कि सर्च कम सिलेक्टिंग कमेटी होगी, रोल ऑफ the मतलब कि डिसिप्लिनरी प्रोसीजर होगा। It also fix the 4 year tenure of the chairperson and member of the tribunal, not withdrawal any time, कुछ ऐसा जजमेंट में कहा गया, पर वो अभी भी फॉलो होगा नहीं होगा बाद में देखेंगे। फिर नेशनल ट्रिब्यूनल कमीशन की बात की गई कि एक इंडिपेंडेंट बॉडी बनाओ आप नेशनल, जैसे आपने बनाया, चलो आप एक ट्रिब्यूनल बनाने की बात कर रहे हैं, अबॉलिश कर रहे हैं, पर जो उसके मेंबर वेम्बर कैसे रखोगे, इंडिपेंडेंट रखोगे, तो उसके लिए नेशनल ट्रिब्यूनल कमीशन बनाओ जिसमें इंडिपेंडेंटली अम्ब्रेला बॉडी हो, ठीक है ना, अपने फंक्शनल ट्रिब्यूनल अपने आप करे, अपॉइंटमेंट अपने डिसिप्लिन प्रोसीजर अपने आप ले, तो इन सब चीज़ों की बात की गई है। फिर यही सारी सजेशन दिए गए हैं, ये NTC बनेगी तो उसमें क्या therefore prevent the separation of administrative and judicial function, ठीक है ना, उसे एडमिनिस्ट्रेशन एंड जुडिशियल फंक्शन अलग होने चाहिए, ये नहीं दोनों में इन्वॉल्व हो। फिर NC would be ideally take some of the duties related to the administration oversight, अपने कुछ फंक्शन वो अपने उससे ले लें, अपने सेल्फली ले लें। तो ये सारी चीज़ें हमें क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है क्योंकि ऑर्डिनेंस हो गया, एक तरह से लॉ बन गया। तो ट्रिब्यूनल रिफॉर्म आपका rationalisation and the condition of service ordinance 2021 हम पढ़ेंगे, अपने नोट से पढ़ेंगे। तो ये है। अब प्रेसिडेंट ने अभी मैंने बता दिया आपको, प्रेसिडेंट करता है, appellate authority under 9 law replaced with the high court, ऐसा कुछ है। तो हमें क्या पढ़ेंगे, फाइनेंस एक्ट 2017 क्या बोलता है, the ordinance amend अब इस ट्रिब्यूनल को लाने के लिए क्या किया है, उसके लिए अमेंड किया गया फाइनेंशियल एक्ट 2017 को, जो इंक्लूड करता है related to composition, search cum selecting committee and the term of office of member of act itself ही। तो इसको हमने सेंट्रल गवर्नमेंट के बाद एम्पावर है, चेंज कर सकती है। तो कोई ट्रिब्यूनल होते थे जैसे एक्साइज आपकी ड्यूटी सेल्फ ड्यूटी में इन ट्रिब्यूनल को अपीलेट ट्रिब्यूनल होते थे। कोई केस सुनना हो कस्टम से रिलेटेड, एक्साइज से रिलेटेड, सर्विस टैक्स से रिलेटेड, या अपीलेट ट्रिब्यूनल में आपके जाना जैसे NCTT होता है, तो उन सब चीज़ों को सर्च कम सिलेक्टिंग कमेटी होती थी। तो उसके लिए इंडिपेंडेंट नेशनल ट्रिब्यूनल कमेटी होनी चाहिए जो इंडिपेंडेंट बॉडी हो, अपने तरीके से कर सके, उसी के लिए बोल रहे हैं। सर्च कम सिलेक्टिंग कमेटी क्या होती है, उसमें चेयरपर्सन होता है, मेंबर होते हैं ट्रिब्यूनल के, ये सारी होते हैं। जैसे मतलब कि सर्च भी करेगी और सिलेक्ट करेगी। जैसे 4 मेंबरों ने सर्च किया, उसके बाद वो उन्होंने नाम भेज दिया आपको सिलेक्टिंग का, मतलब कि सिलेक्टिंग कमेटी को, सिलेक्शन कमेटी को, उसने आगे चल के एक नाम आगे फॉरवर्ड कर दिया और उसे अपॉइंट कर दिया गया। तो ऐसे होना चाहिए ये सब। उसमें चीफ जस्टिस ऑफ INDIA होंगे, सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे, नॉमिनेटेड बाय हिम या चेयरपर्सन, ये वो सेक्रेटरी, ये हमारे कुछ काम करनी है। बहुत है, कितना पढ़ोगे। टर्म ऑफ ऑफिस क्या है, 4 year till the attainment age of the 70 ये होगा। Other member the 4 year age of 16 ये होगा। 9 law replace the appellate authority tribunal, जो 9 लॉ है, जैसे ये सारे थे अपीलेट ट्रिब्यूनल इन किसी trade market act, copyright, custom, क्योंकि सबकी होती है ना, आपके कॉपीराइट का उल्लंघन किया तो उसकी एक ट्रिब्यूनल होगी, उसमें जाओगे, तो इन सबकी ट्रिब्यूनल को उन्होंने रिप्लेस कर दिया, एक ही ट्रिब्यूनल कर दिया। इन 9 लॉ को रिप्लेस करके एक ही अपीलेट ट्रिब्यूनल बना दिया। रीजन ऑफ रिप्लेसिंग ट्रिब्यूनल, एक तो पुअर एडजुडिकेशन और डिले था, बहुत बहुत समय तक केस चलता था, ऐसे बोल रहे हैं, ऐसे बोला गया कि वो जल्दी से केस सॉल्व हो जाए। उसके बाद litigation against them, there is a मतलब कि क्या हुआ था 1985 में एडवोकेट बार एसोसिएशन ने बोला था कि against the tribunal on the serious question of the independency of the executive, तो एग्जीक्यूटिव की उसकी वजह से बात की गई। रिलेटेड कंसर्न थे जैसे case in the high court could be increase, अब ट्रिब्यूनल में नहीं जाता था केस में, फिर उसमें चले जाता था हाई कोर्ट में, ये सारी चीज़ें थी। ट्रिब्यूनल होता क्या है, एक तरह से कि आपकी क्वासी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन होता है, मतलब कि क्वासी पूरी तरीके से जुडिशियल नहीं होता, बस कुछ पावर होती है उसकी, मतलब कि जुडिशरी वाली, तो क्वासी होता है। Setup to deal with the problem such as resolving the administration और टैक्स रिलेटेड डिस्प्यूट, तो आपको याद रखना है। It perform number of the function, जैसे एडजुकेटिंग the dispute हो, डिटरमाइन the right हो बिटवीन the मतलब कि पार्टीज कि आपको ये करो ये करो, मेकिंग the administration decision हो, रिव्यू करना कोई एग्जिस्टिंग एडमिनिस्ट्रेशन डिसीजन को उस चीज़ के लिए, ठीक है ना। Tribunal is deprive from the word of tribunes which mean the magistrate of the classical Roman empire, तो आपको याद रखना है ट्रिब्यून से निकला है ट्रिब्यूनल, जो मैजिस्ट्रेट होते हैं of the classical Roman empire, आपको इसे याद रखना है। The tribunal is generally is any person और the institution having an authority of जज एजुकेट ऑन, मतलब कि एडजुडिकेट ऑन और to the determine the claim of the dispute, मतलब वही सॉल्व कराने के लिए आप फॉर्मल तरीके से कोर्ट में ना जाओ क्योंकि बर्डन बढ़ता है, ये बर्डन कम करने के लिए ये चीज़ बनाई गई थी कि ट्रिब्यूनल आप वहाँ पे केस सॉल्व कर लो और आप फिर भी लगता है तो आप हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो। कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजंस भी हैं इसके, जैसे tribunal is not originally part of the constitution, important line pre के लिए।
क्योंकि 2021 में कुछ चेंजिंग किया गया तो आ भी सकता है। फिर 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1976, देखो 4 और 2 कितने होते हैं, 4 और 2 होते हैं 6, तो 1906 में। और एक 44 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट है, 4 और 4 कितने होते हैं 8, तो 1978। Introducing the provision of tribunal according to the आपका रिकमेंडेशन ऑफ स्वर्ण सिंह कमेटी, इन्होंने बोला था, उसके बाद ये बनाई गई थी ट्रिब्यूनल्स। अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया था आपका पार्ट 14A to the constitution, जो डील करता है आपका ट्रिब्यूनल कंटेंट 2 आर्टिकल 326A जो एडमिनिस्ट्रेशन ट्रिब्यूनल की बात करता है, ये भी किसी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन होता है रिसॉल्व करने के लिए आपके recruitment, service condition of a person engage in the public services. एक होता है आर्टिकल 223B tribunal, other जो ट्रिब्यूनल होते हैं इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन के अलावा, सच है टैक्सीनेशन, इंडस्ट्रियल या लेबर के ऊपर, या फॉरेन एक्सचेंज, इन सब चीज़ों के ऊपर होते जो है पार्लियामेंट्री मतलब election of parliamentary, state legislative rank, tribunal हर चीज़ के लिए बनाया था सॉल्व करने के लिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ये भी याद रखना है, ये बहुत important, not original in the constitution. किस कमेटी की देना है, स्वर्ण सिंह कमेटी की देना है। किस आर्टिकल में ऐड किया गया, 42 में ऐड किया गया। कौन सा पार्ट आया, 14A लेके आया। कॉन्स्टिट्यूशन में 323A, 323B इसके लिए वर्क करते हैं। 323A administration और बची हुई बाकी 323B जो इसके लिए वर्क करती हैं। हम आते हैं अपने हिंदू पर दोबारा से। तो हमने कंप्लीट पढ़ लिया कौन कौन सा ट्रिब्यूनल किसके लिए है, अब उसके लिए ऑर्डिनेंस लेके आए हैं, उसमें क्या क्या बातें की गई हैं वो अभी देखेंगे जो भी होगा। फिर आता है कोविन पोर्टल, मैंने कई बार पढ़ा है, ओरली बता देता हूँ। ये मिनिस्ट्री ऑफ जो भी काम चल रहा है वैक्सीनेशन का, आप रजिस्टर्ड करते हैं ना कोविन पोर्टल पे जाके या कोविन ऐप पे जाके, जो भी काम वैक्सीनेशन का चल रहा है, किस हॉस्पिटल के पास कितनी वैक्सीन है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने किस हॉस्पिटल को कितनी वैक्सीन दी, तो सारा इससे मॉनिटर किया जा रहा है कोविन पोर्टल से। तो ये पोर्टल है, ये मिनिस्ट्री ऑफ HRD की, मतलब कि HRD, sorry HRD नहीं, आपकी health and family welfare ministry के अंडर ये ऐप आता है। इसको बैक सपोर्ट कहाँ से, क्योंकि ये तो फैमिली वेलफेयर है, अब ये वर्क तो मतलब IT में कर रहा है, तो इसके लिए NIC national information commission है, वो इसको बैक सपोर्ट कर रही है, मिनिस्ट्री ऑफ IT की है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री इसको बैक कर रही है। इसको मतलब कि ऑनलाइन सर्विस वाला काम कौन देख रहा है, वो देख रहा है, पर कौन सी प्रिंसिपल इसकी मिनिस्ट्री कौन है, ministry of health and family welfare. फिर NIA के बारे में बाद में पढ़ेंगे, कई बार पढ़ चुके हैं क्योंकि बहुत लंबा फिर हो जाता है। फिर जो इंडियन वेरिएंट आपको याद रखना है B1617, बस B.1.617, ये इंडियन वेरिएंट है, आपको याद रखना है। अब मैंने आपको बताया था FCRA account deadline to be extended, Supreme Court ask centre कि आप जो डेडलाइन है FCRA की, मतलब कंपलसरी होना चाहिए आपका अकाउंट एक ही बैंक में होना चाहिए, जो उसकी ब्रांच न्यू दिल्ली में हो, फिर आपको ये करना है वो करना है, ठीक है ना। तो उसको डेडलाइन थोड़ी इंक्रीज़ कर दो, तो रिलैक्स दे दो ताकि वो यूटिलाइज़ कर सके।
अब CDSCO officially had the bribery charge, ऐसा लगा है 2 CDSCO official. अब देखो, अब आप खुद बताओ ये क्या है। CDSCO पता क्या है? ये पूरी वैक्सीन बन रही है, ये central drug standard control organisation है, ये पूरी मतलब की चीज़ें बन रही है, वैक्सीन बन रही है, ये सब बन रही है, सब ये देख रहा है। इसके जो हेड होते हैं वो DGC होते हैं, drug controller general of India होते हैं इसके हेड। वो किसके अंडर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ फैमिली वेलफेयर के लिए। अब इनके ऑफिसर ही देखो आप ब्राइबरी के मतलब रिश्वत में पकड़े जा रहे हैं, तो क्या आप हम बिलीव करेंगे क्या इस देश में क्या होगा? पता नहीं इसमें क्या होगा। मैं CDSCO के बारे में आपको थोड़ा बताऊंगा क्या है। कल या परसों की न्यूज़ में मैंने आपको बताया था, अब जो कम्युनिटी है आपकी PVTG, एक तो ट्राइबल ग्रुप होते हैं, ट्राइबल जो कम्युनिटी होती है उसके अंदर भी वर्नेबल कम्युनिटी बोलते हैं PVT, जो बहुत ही रेयर है, मतलब जो खत्म होने की कगार पर, उनमें भी Coronavirus आ गया। जो मैंने इससे पहले जो न्यूज़ पढ़ाई थी, मतलब इससे पहले न्यूज़पेपर पढ़ाया था, क्योंकि मेरी तबीयत भी ख़राब है, अब मैं थोड़ा अच्छा फील कर रहा हूँ, मेरी शायद कल या परसों रिपोर्ट भी आ जाएगी, सब अच्छा होगा। तो मैंने कल का न्यूज़पेपर स्किप कर देता हूँ क्योंकि मुझे प्रॉब्लम होती है, दवाई खाने के बाद नहीं बोल पाता, इतना प्रॉब्लम हो जाती है। तो जो हम कोशिश करूँगा कि सुबह बिल्कुल मॉर्निंग में 6 बजे मैं न्यूज़पेपर पढ़ लूँ, सबको बता दूँ, मैं कोशिश करूँगा बिल्कुल वैसे करने की। तो उसके बाद क्या हो रहा है, PVTG ये ग्रुप है, इसमें 75 वर्नेबल कम्युनिटी है, जो ट्राइबल में भी वर्नेबल है, इनमें भी जो ज़्यादा वर्नेबल है, तो वो उसके अंदर रखी गई है, ठीक है ना, कम्युनिटी। तो उसमें कुछ कोंडा कम्युनिटी आपकी नियामीगिरी हिल्स में, और ठीक है आपकी मलंकरीगिरी डिस्ट्रिक्ट है, उसमें बॉन्डो कम्युनिटी है, ये उड़ीसा के अंदर है। इनके अंदर कोविड हो गया, टेस्ट पॉजिटिव पाए, एक तो वैसे ही वर्नेबल है, कुछ हज़ार इनके मतलब कि बचे हैं कम्युनिटी, कुछ हज़ार लोग बचे हैं या कुछ सौ लोग बचे हैं, मतलब कि 100 में बचे हैं, 1000 में बचे हैं, उसके बाद ही वर्नेबल सेक्शन में आ गई है। तो ये प्रॉब्लम क्रिएट हो गया है PVGT के अंदर। मैं आज नहीं रिपीट करूँगा क्योंकि मैंने इससे पहले ये ऑलरेडी पढ़ा रखा है, तो मैं ये रिपीट नहीं करूँगा। ये कम्युनिटी किस में आ गई है? ये आ गई है अब वर्नेबल सेक्शन में। हम चलते हैं आगे, एक मिनट एक मिनट मुझे तो मैंने आपको बता दिया कि कम्युनिटी किस में आ गई है, PVTG community किस में आ गई, वर्नेबल सेक्शन में ये आ गई है। तो ये सारी न्यूज़ थी इससे रिलेटेड। ये फिर ये क्या है कि मतलब कि बेटर प्राइमरी हेल्थ केयर करना हो, क्योंकि ये जो कहा है रूरल एरिया में स्प्रेड होना स्टार्ट हो गया, तो हम उसके लिए बेटर हमें हेल्थ केयर सिस्टम करना होगा प्राइमरी, क्योंकि प्राइमरी कहाँ करता है, रूरल एरिया में काम करता है, उसको बेटर करना होगा। मेरी डिस्ट्रिक्ट में कम से कम मैं जानता हूँ हर गाँव में 20 से 25 डेथ हो चुकी हैं, उसकी रैपिड जो एंटीजन टेस्ट है वो भी बढ़ाने होंगे और कुछ न्यू SOP निकालनी होगी जो गाँव के लिए स्पेशली निकालनी होगी। ये सारी चीज़ इसमें देखी गई है। वेरिएंट का नाम पता है। फिर UNSC ने कॉल किया है कि मतलब एंड करो जो वायलेंस चल रहा है गाजा स्ट्रिप में, देखो कैसे बेचारे बच्चे बैठे हैं, और फ़िलिस्तीन और मतलब कि इसराइल के बीच में उसको स्टॉप करो। ये सारी न्यूज़ है इससे रिलेटेड। आगे चलते हैं, आगे कोई भी न्यूज़ नहीं है जो हमारे UPSC के पढ़ने के लिए है, ठीक है ना, मैंने आपको सब बता दिया। हम आते हैं अपने हम आते हैं अपने जो हमने नोट्स एक्सट्रैक्ट किए, मैं आपको CDSO बताने वाला हूँ, उसे CDSO बताऊँगा और भी एक दो बॉडी उसके बारे में आपको मैं बताऊँगा। जो CDSO है, सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड जो अथॉरिटी है, ये किसके अंडर काम अंदर आते हैं? ये आती है Ministry of Health and Family Welfare के। ये एक एक्ट से बनाई गई थी। पहली बात आपको एक्ट का नाम याद रखना। ये क्या काम करती है? मॉनिटरिंग करना, सेल, मैन्युफैक्चरिंग, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मतलब कि आइसोट्रोनाइन, मतलब कि कुछ नहीं है, वैक्सीन को देखभाल यही करती है स्टेट और यूनियन के बीच में। ये मतलब isotretinoin is a oral drug बोल सकते हैं। It use for treatment of severe मतलब एंक मतलब कोई डिसीज, उन सब के लिए यूज़ किया जाता है, कैप्सूल्स ये वो सब के लिए, ये सब। It was literally found मतलब isotretinoin can be use, isotretinoin जो है can be use to birth defected in the progenies of the without of the proper guidance. ये सब देखेंगे तो हम क्या पढ़ेंगे, ये कुछ इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ में आया था उससे रिलेटेड था। CDSO क्या है? ये Central Drug Standard Control Organisation है, अंडर the मतलब कि Director General of Health Service जो है, Ministry of Health and Family Welfare के, मतलब गवर्नमेंट ऑफ INDIA के, is the national regulating authority of India. ये आपको याद रखना है। फंक्शन कैसे करती है ये जो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट है, CDSO is responsible for approval the new drug, conduct a clinical trial, laying down the standard of drug, control over the quality of imported drug, कैसी क्वालिटी, कोऑर्डिनेट करती है एक्टिविटी ऑफ the state जो ड्रग कंट्रोल अथॉरिटी उसके साथ, कोई एडवाइजरी उसके साथ, क्योंकि इन्फोर्स करता है इसे कौन सा act, Drug and Cosmetic Act. CDSO along the state regulator jointly responsible for the grant and license of certain specialized category critical drug, जो भी है जैसे ब्लड का हो या ब्लड प्रोडक्ट हो, IV fluid हो या वैक्सीन हो या सीरा हो, इन सब चीज़ का अप्रूवल कौन देती है? CDSO देती है स्टेट के साथ मिलकर भी। इसको हेड भी कौन करता है? DGC, drug controller general of India जो होते हैं वो CDSO के हेड होते हैं। उसके बाद ये कौन होते हैं? Director general of health service, ये इसके ऊपर होंगे, ये इसके ऊपर होंगे, उसके ऊपर मिनिस्टर होगा जो हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर है वो होंगे। फिर आता है टेलीमेडिसिन सर्विसेज जो है प्लेटफॉर्म देखा होगा ई संजीवनी, जैसे मैंने आपको दिखाया था ना न्यूज़ क्या थी, अब गांव में फैल गया, तो क्या बढ़ाने की बात की, एंटीजन रैपिड टेस्ट कराओ और उसके बाद टेलीमेडिसिन को इंक्रीज़ करो गाँव में जा जाके। देखो इसमें यहाँ लिखा है कि SOPs नहीं निकालो और टेलीमेडिसिन का टेली कंसल्टेशन का इंक्रीज़ करो। तो गवर्नमेंट ने ऐसे कुछ किया है क्या पिछले साल में, हम देखेंगे तो हाँ, इसके लिए गवर्नमेंट ने एक प्लेटफॉर्म निकाला है ई संजीवनी। तो इसमें दो ऐप हैं, एक तो ई संजीवनी है जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और फैमिली वेलफेयर ने निकाला है टेलीमेडिसिन के लिए, एक ई संजीवनी OPD है। इसके अंदर 1.5 लाख टेली कंसल्टेंट जोड़े जाएंगे। 2 स्टेट ने बहुत अच्छा काम करेंगे, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश वो तो करेंगे, तो केरला उससे भी ऊपर होंगे ये सब चीज़ें। अब ये है क्या, इनको प्लेटफॉर्म तो है, ये तो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का है। अब इसको मतलब ये ऑनलाइन पोर्टल्स हैं, प्लेटफॉर्म सर्विस है, टेली इसमें जुड़ गया है, तो इसको सपोर्ट कौन करेगा? कोई तो सपोर्ट करेगा, कोई तो IT department होगा उसके लिए। CDAC का जो हेड ऑफिस है आपका सेंट्रल आपके डेवलपमेंट एडवांस कंप्यूटिंग मोहाली, ये इसको सपोर्ट कर रहा है। तो CDAC is a primary research and develop organisation है किसकी, आपकी मेटी की, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक और IT की, एक तरह से रिसर्च एंड डेवलपमेंट विंग है।
तो टेलीमेडिसिन क्या होता है? एज पर the WHO क्या बोलता है? Telemedicine the delivery of health care services where the distance are critically factor by the all health care professional using the IT। मतलब कहीं से कहीं भी बैठे हो आप, उससे सजेशन ले सकते हैं, कोई बीमारी है आपको रिपोर्ट उसे बता सकते हैं, भेज सकते हैं, वो आपको टेली कंसल्टेशन वहाँ पे हो जाएगा। ई संजीवनी है क्या? देखो मैं आप अंतर बताऊंगा ई संजीवनी और ई संजीवनी OPD क्या है। ई संजीवनी क्या है कि doctor to doctor telemedicine system है, इसमें इंसान नहीं आएगा। अगर ऑपरेशन हो रहा है केरला में, उसे सजेशन लेना है दिल्ली के डॉक्टर का, तो doctor to doctor telemedicine system है, being implemented by the Ayush Bharat Health and the wellness centre जो है उनके प्रोग्राम के लिए इनको चलाया जा रहा है। वेलनेस सेंटर प्रोग्राम कुछ नहीं है, एक तरीके से क्या है कि वही प्राइमरी हेल्थ के लिए वर्क करेंगे। It also connected the 1.5 lakh health जो आपके वेलनेस सेंटर उनको कनेक्ट करेगा यूजिंग the hub. देखो जो प्राइमरी हेल्थ केयर सेक्टर छोटे डॉक्टर होते हैं, उन्हें बड़े डॉक्टर से कंसल्ट करना है, जो दिल्ली के डॉक्टर है किसी से, उससे उनको कनेक्ट कर दिया जाएगा। अगर कोई एकदम से बीमारी उनके पास आई तो काम कर सकें। और किस पे वर्क करेगा? Hub and spoke model. Hub spoke model क्या होता है? देखो बीच में हब होता है, साइड में स्पोक होते हैं साइकिल में, तो सभी एक से एक दूसरे कनेक्टेड रहेंगे और बीच में एक हब से भी कनेक्टेड रहेंगे जो मेन हब होगा। क्या होता है एम्स हो, एम्स के डायरेक्टर हो, इन सब चीज़ें कनेक्टेड रहेंगे सब चीज़ों से। तो ये हब एंड स्पोक मॉडल बोलते हैं। ई संजीवनी OPD क्या है? इसमें हम डॉक्टर और पेशेंट कंसल्ट कर सकते हैं, तो आपको याद रखना है कोई कॉस्ट नहीं लगेगी। ई हेल्थ सर्विस ले सकते हैं, टू वे इंटरेक्शन होगा। टू वे इंटरेक्शन कैसे? आपको प्रिस्क्रिप्शन स्लिप भी मिलेगी जनरेट होगी, जो आपको फ़ोन के अंदर आ जाएगी ऑटोमेटिकली, वो जो दवाई लिखेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं कि 14 ऑनलाइन जो है पेशेंट ऑफ the department इसमें बनाए गए हैं, ये सारी चीज़ें। वे फॉरवर्ड भी इतना पढ़ने के लिए नहीं है, मैंने आपको एक डिफरेंस बता दिया। इतना ही था आज के लिए डिजिटल INDIA की फॉरवर्ड करने के लिए। तो मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ, इतनी ही न्यूज़ है। आपको प्लीज़ अच्छा लगे तो like and subscribe and share करना, ठीक है। Okay, thank you.